राफाइल नडाल, रॉजर फेडरर, नौवाग जोकोविच और सेरेना विलियम्स विबिल्डन के सेमी फाइनल में पहुँच गए हैं आठ बार के पूर्फ चैंपियन स्विजिलिंड के रॉजर फेडरर तेरवी बार विंबल्डन के समी फाइनल में पहुँचे हैं समी फाइनल में उनका सामना अब स्पेन के राफाईल नडाल से होगा लंडन में चल रहे विंबल्डन के सेमी फाइनल में राफेल नादाल, रॉजर फेडरर, नुवाग जोकोविच और सेरेना विलियम्स पहुँच गए हैं बुद्भार को आठ बार के चैंपियन स्विसलैंड के रॉजर फेडरर ने क्वाटर फाइनल मुकाबले में जापान के केई निशिकोरी को 4-6-6-1-6-4-6-4 से हरा दिया इस जीत के साथ ही फेडरर विंबल्डन में 100 वी जीत दर्ज करने वाले दुनिया के पहले खिलाडी बन गए हैं फेडरर तेरवी बार विंबल्डन के सेमी फाइनल में पहुँचे हैं और अब उनका सामना स्पेन के राफेल नदाल से होगा वहीं अमेरिका के सैम क्वेरी को क्वाटर फाइनल मुकाबले में 7-5, 6-2, 6-2 से हरा कर राफेल नदाल साथवी बार विंबल्डन के सेमी फाइनल में पहुँचे हैं फेडरर और नदाल शुकरवार को 11 साल बाद सेमी फाइनल मुकाबले में आमने सामने होंगे उधर दुनिया के नमबर एक खिलाडी नवाग जोकोविच नौवी बार विंबल्डन के सेमी फाइनल में पहुँचे हैं चार बार के पूर्व चैंपियन जोकोविच ने क्वाटर फाइनल मुकाबले में बेलजियम के डेविट गोफिन को 6-4, 6-6, 6-2 से हराया है विंबल्डन में जोकोविच की ये सत्तरवी जीत है समी फाइनल में अब जोकोविच का सामना स्पेन के रॉबर्टो बॉतस्ता गट से होगा वही सेरेना विलियम्स ने अलिजन रिस्की को 6-4, 4-6, 6-3 से हरा कर बारवी बार विंबल्डन के समी फाइनल में जगह बनाई है 37 साल की सेरेना की विंबल्डन में ये 97 जीत है समी फाइनल में गुरुवार को सेरिनाव विलियम्स का मुकाबला चेक रिपब्लिक की बार्बोरा स्टिकोवा से होगा। प्यूरो रिपोर्ट गो नियूज।